हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Micromax IN 1B Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की call screen off की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके फ़ोन में call screen off की प्रॉब्लम आती है ना, या कॉल पे बात करते करते स्क्रीन ऑफ हो जाती है, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन की जो call screen off की प्रॉब्लम आती है, नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं सॉल्व हो जाती है। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना ये है कि आपके मोबाइल फ़ोन का ये जो कॉलिंग का ऐप होता है, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है। कैसे करेंगे, देखिए इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से दबा के रखिए तो आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा सा पेज ओपन होगा। इसमें आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिल सकता है, या फिर इस तरीके का आपको ये सर्कल के अंदर आपको आई बटन बना होगा, उसे टैप करना है। तो आपका ये वाला पेज ओपन होगा। इस पेज में देखिए स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन है, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले इसे जो है क्लियर कैच पे टैप करना है, तो नीचे की साइड कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। इसके बाद क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है तो डिलीट ऐप डेटा का पेज आएगा, इसमें ओके या डिलीट का बटन टैप करना है। आपका नीचे की साइड यूजर डेटा के सामने वाला डेटा भी आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको एक कॉलिंग का ऐप रीसेट कर देना है। अब इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है सिस्टम चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि मोबाइल फ़ोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सिस्टम है अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आना शुरू हो जाती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सिस्टम है वो अपडेटेड है या नहीं, आपको कैसे चेक करना है, देखिए इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का पहले तो इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है सिस्टम अपडेट। तो आपको नीचे की साइड लिखा हुआ मिलेगा सिस्टम अपडेट, तो इसे आपको टैप करना है। आपका फ़ोन आपको डायरेक्टली सेटिंग में लेकर आ जाएगा। इस सेटिंग को टैप कीजिए तो सिस्टम अपडेट के इस पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन, डाउनलोड, इंस्टॉल अगर कुछ भी लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सिस्टम जो है वो अपडेट हो जाएगा और आपकी call screen off की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको आखिरी प्रोसेस करना ये है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर देना है। देखिए आपको अपने फ़ोन को रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज आपको अपने फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए।
सेटिंग पेज में सबसे नीचे सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी जो call screen off की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर दीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बता दिए, इस सारे प्रोसेस आप फॉलो कीजिए तो आपकी जो call screen off की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी अगर आपकी call screen off की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, जो आपके एरिया के आसपास होगा, वहाँ पर आपको चले जाना है, वहाँ पर आपको अपना फ़ोन दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हो सकता है ना कि आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी प्रोसेस सॉल्यूशन आपको बताए हैं ना, ये आपके मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की कमी की वजह से अगर ये कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।